हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। कल epack durables ipo का डे टू है। डे टू से पहले क्या आपका डिसीजन रहना चाहिए इस आईपीओ के अंदर, क्या अप्लाई करना चाहिए, क्या avoid करना चाहिए, लिस्टिंग गेन मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, 22 जनवरी का 7 बजे का क्या यहाँ पर प्रीमियम निकल कर आ रहा है, सब पर बात करेंगे इस वीडियो में। तो बिना किसी देरी के वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर epack durables के इशू की अगर बात करेंगे तो 640 करोड़ का इशू है, जहां पर पोर्शन जो है फ्रेश इशुएंस का भी है, ओएफएस का भी है। टोटल मिलाकर ओएफएस है 240 करोड़ का और फ्रेश इशुएंस है 400 करोड़ का। तो ये सबसे पहला प्लस पॉइंट है कि कंपनी के पास पैसा जाता हुआ देखने को मिलेगा। इससे डेफिनेटली कंपनी अपनी बोरोइंग्स कम करती हुई देखने को मिलेगी एंड कंपनी दोस्तों फंडिंग कैपिटल से अपना जो है बिजनेस की ग्रोथ करती हुई देखने को मिलेगी। epack durables की अगर आपको कंपनी का कामकाज नहीं पता तो बेसिकली कंपनी ओडीएम्स प्रोवाइड करती है और एयर कंडीशनर्स के अंदर कंपनी का मेजॉरिटी कामकाज है। ओडीएम मतलब original market, original design market, and इसके अंदर कंपनी खुद के डिजाइन के एयर कंडीशनर्स जो है वो बेचती हुई देखने को मिलती है। मैन्युफैक्चरिंग एंड सेलिंग दोनों रहती हुई देखने को मिलती है। और यहाँ पर अगर इशू की बात करेंगे तो इशू में डेफिनेटली दोस्तों चेंजेस आए क्योंकि छुट्टी आ गई उस दिन। एंड यहाँ पर 24 तारीख के दिन ये आईपीओ जो है क्लोज होता हुआ देखने को मिलेगा, यानी कल और परसों आईपीओ ओपन रहेगा। 25 को फिर इसकी वो होती हुई देखने को मिलेगी अपने को अलॉटमेंट, और फिर आई थिंक 26 की छुट्टी है तो फिर डायरेक्ट 29 को यहाँ पर काम होता हुआ देखने को मिलेगा और 30 तक आई थिंक आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से आईपीओ के पूरा टाइम टेबल रहता हुआ देखने को मिलेगा। दो सौ तीस रुपए के पैंसठ शेयर आपको मिलेंगे। यहाँ पर भी रिटेलर का हिस्सा जो है लगभग पैंतीस टके का है, तो यहाँ पर रिटेलर का जो पोर्शन है अच्छा खासा दिया गया है यहाँ पर। दैट मीन्स आपको रिटेलर्स को यहाँ पर अलॉटमेंट मिलते हुए देखने को मिलेंगे। एंड रही बात यहाँ पर लिस्टिंग की, तो एज अर्लियर सेड 30 को लिस्टिंग है, 29 को रिफंड है, 25 को यहाँ पर अपने को अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा। अब तक के सब्सक्रिप्शन के आंकड़ों की बात करें तो एक दिन हुआ है अभी तक इस आईपीओ को और 85% का यहाँ पर सब्सक्रिप्शन जो है आता हुआ देखने को मिल गया है। रिटेल में अगर आप देखेंगे तो 0.85 टाइम्स टोटल मिला के बढ़ता हुआ देखने को मिला है। दैट मीन्स कि अभी जिस जिसने आईपीओ लगाया है उसका एप्लीकेशन 100% एक्सेप्टेशन एक्सेप्टेंस है। लेकिन डेफिनेटली यहाँ पर अभी डे वन हुआ है, दो दिन और बचते हुए देखने को मिल रहा है। आई थिंक सो जिस हिसाब से इसका आईपीओ का बज है यहाँ पर आई थिंक क्यूआईबीज का अच्छा खासा पार्टिसिपेशन आता हुआ देखने को मिलेगा और दिन के एंड तक, मतलब आप कह सकते हैं क्लोजिंग तक इसमें अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन होता हुआ देखने को मिल सकता है। रही बात दोस्तों कंपनी के फंडामेंटल्स की, तो 31.97 करोड़ का प्रॉफिट, 1540 करोड़ का रेवेन्यू और लगभग दोस्तों 492 करोड़ की कंपनी की बोरोइंग्स है। तो ये मार्च क्वार्टर का हाल रहता हुआ देखने को मिला था। और यहाँ पर अगर अपन, अ, कंपैरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो 927 करोड़ से बढ़कर कंपनी का प्रॉफिट 1540 करोड़, 17 करोड़ से बढ़कर कंपनी का प्रॉफिट 31 करोड़ और बोरोइंग कंपनी की 383 करोड़ से बढ़कर 490 करोड़। तो ठीक ठाक फाइनेंशियल्स वाली कंपनी है। रिटेल में मिनिमम निवेश 14,950 का रहने वाला है। अगर अपन पीई रेशियोज की बात करें तो यहाँ पर कंपनी की आरओई है पंद्रह परसेंट के आसपास की अप्रॉक्सीमेटली, आरओसीई है साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास और डेट टू इक्विटी है one point five eight, R O N W है फोर्टीन पॉइंट सिक्स एट। तो यहाँ पर क्या अच्छा है, ठीक ठाक डिसेंट आरओई है और डिसेंट आरओसी है, ज़्यादा नहीं है डेफिनेटली। अभी जो कंपैरेटिवली nova agri का आईपीओ है उससे काफ़ी कम है, बट यहाँ पर अगर अपन डेट टू इक्विटी की बात करेंगे तो 1.58 का डेट टू इक्विटी है, एक से नीचे होना चाहिए, बट डेफिनेटली यहाँ पर कंपनी फंडिंग ले रही है तो इससे बोरोइंग्स ऑटोमेटिकली कम होती हुई देखने को मिलेगी। और पीबी बाय बीवी रेशियो की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर लगभग 4.98 का पीबी बाय बीवी रेशियो है। तो ओवरऑल फाइनेंशियल्स दोस्तों डिसेंट है, ठीक ठाक है, ज़्यादा अपन अच्छे अट्रैक्टिव फाइनेंशियल्स नहीं बोलेंगे इस आईपीओ को कंपेरेटिवली। एंड यहाँ पर अगर अपन करंट ग्रे मार्केट्स की बात करेंगे तो दोस्तों तीन वेबसाइट्स आपको दिखाऊंगा। फर्स्ट वेबसाइट है चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम की, सेकंड वेबसाइट है चाणक्य की, थर्ड वेबसाइट है आईपीओ वॉच की। चित्तौड़गढ़ पर 28 और चाणक्य पर 28 का प्रीमियम है और आईपीओ वॉच की वेबसाइट पर पैंतीस रुपए का प्रीमियम है। तो तीनों वेबसाइट्स पर डिफरेंट डिफरेंट प्रीमियम्स हैं यहाँ पर। और यहाँ पर अगर अब बात करें अपन फाइनल ग्रे मार्केट की, जो रहती हुई देखने को मिलेगी वो रहेगी लगभग थर्टी रुपीज़ के आसपास। पैंसठ का यहाँ पर शेयर है, पैंसठ शेयर आपको मिलते हुए देखने को मिलेंगे। उस हिसाब से प्रॉफिट पर लॉट की बात करें तो 1950 का मुनाफा है यहाँ पर, तो ठीक ठाक सा मुनाफा है। और सलाह की अगर मैं बात करूं, फाइनल डिसीजन की बात करूं तो फाइनल डिसीजन यही होगा, छोटे लिस्टिंग गेन मिलेंगे इस आईपीओ में, ज़्यादा बड़े लिस्टिंग गेन की उम्मीद ना करिएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म में भी निवेश करना चाहते हैं तो दोस्तों वेट करिएगा एक क्वार्टर का, अगर वो क्वार्टर में अच्छे रिजल्ट्स आते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू रखिए, बाकी अपना डिसीजन आप लेके रखिए इस काउंटर में। और माइंडसेट पर भी काफ़ी ज़्यादा रहता है, फोकस रहता हुआ देखने को मिलेगा। अगर आप लिस्टिंग के लिए लगाते हैं, छोटी लिस्टिंग गेन के लिए, तो आप लगा सकते हैं, बाकी लॉन्ग टर्म बेसिस पर अपने अगले क्वार्टरली रिजल्ट्स का थोड़ा अपन वेट करेंगे। तो होप्स आपको वीडियो पसंद आया होगा और अपना फाइनल डिसीजन भी आपको इस वीडियो में मिल गया होगा। बाकी आप अपने financial advisor से सलाह लेकर apply avoid कर सकते हैं। Thank you for this video.